क्या आप जानते हैं कि e-commerce इतना ग्रो क्यों करता है? उसके पीछे बैकएंड पे क्या होता है? e-commerce जो ग्रो करता है वो सिर्फ और सिर्फ प्राइस के कारण या सिर्फ सिर्फ कन्वीनियंस के कारण नहीं करता है, वो ग्रो करता है अपने CRM के कारण। आप भी अगर देखेंगे तो जैसे ही आप किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं या किसी वेबसाइट को विजिट करते हैं, वो आपको ट्रैक करता है और आपकी डिटेल्स को अपने डेटाबेस में, अपने CRM में स्टोर कर लेता है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन वहां पे किया है तो आपके ईमेल आईडी को, आपके मोबाइल नंबर को, अगर आपने रजिस्टर नहीं भी किया है तो आपके सिस्टम के आईपी के, आपके नेटवर्क के आईपी को स्टोर कर लेता है। आप उस e-commerce वेबसाइट पे जो भी प्रोडक्ट को ब्राउज करते हैं और जिस प्रोडक्ट पे सबसे ज्यादा समय बिताते हैं या उसे कार्ट में ऐड कर लेते हैं, अगले कई दिनों तक CRM ऑटोमेटिकली उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड आपको मेल्स भेजता रहता है, उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड ऑफर्स ऑटोमेटिकली जनरेट होते हैं, उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड आपके पास एसएमएस आते हैं, उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड कॉल्स आते हैं। ये जो सारी चीजें होती है वो आपको फोर्स करती है, वो आपको इनेबल कर देती है, वो आपको ट्रस्ट क्रिएट कर देती है कि नहीं, ये बहुत सही जगह है जहां से प्रोडक्ट खरीदा जा सकता है और आप वहां से वो प्रोडक्ट खरीद लेते हैं। ये जो कन्वर्जन का काम होता है, e-commerce की जो इजीनेस है, e-commerce का जो प्राइस है, वो सिर्फ आपको उस प्लेटफॉर्म तक लेके आया है, बट जो कन्वर्जन हुआ है वो CRM के थ्रू हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो e-commerce में अभी बहुत बड़ा जंप आया है, बहुत अच्छा e-commerce ने परफॉर्म किया है, उसके पीछे कौन है? उसके पीछे एक CRM है। आप भी अपने बिजनेस में CRM को लगाइए। CRM का कोई बहुत बड़ा खर्चा नहीं होता है, बहुत कम कॉस्ट में भी अवेलेबल है। हमारी कंपनी में हम लोग सिर्फ एक चाय के खर्चे में CRM देते हैं। आप दस रुपए रोज में अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए CRM इंप्लीमेंट कर सकते हैं।